तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा अपने freelancing mentorship प्रोग्राम के स्टूडेंट्स की portfolio website और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इन वेबसाइट्स में क्या अच्छा है, क्या गलत है, क्या इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, ताकि जब आप अपनी portfolio website बनाएं तो इन चीज़ों का आप इन बातों का ध्यान रखें। तो मैं आ, सबसे पहले website review करने जा रहा हूँ रजत का, जो कि मेरे freelancing mentorship के स्टूडेंट हैं और इनकी website कुछ इस तरीके की दिखती है। ये एक marketing एजेंसी चलाते हैं। तो हम देख लेते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा इनके हीरो सेक्शन की, जो सबसे टॉप में सबसे पहले दिखाई देता है। तो यहाँ पे मुझे लोगो इनका बड़ा अच्छा लगा। फॉन्ट की चॉइस सिंपल है, थोड़ा डिफरेंट कर सकते हैं। सोशल मीडिया आइकन्स हैं ऊपर में और वर्क और कॉन्टैक्ट, ये अच्छा लगा मुझे illustration. And then web design in Delhi, शायद ये कीवर्ड्स के ऊपर काम कर रहे हैं तो इसीलिए web design इन दिल्ली लिखा है। तो यहाँ पे कुछ सॉलिड सा कुछ वैल्यू प्रोपोजिशन लिखना चाहिए इन्हें, जैसे कि we are web best marketing या best web design agency in New Delhi, या फिर we are best web design company in New Delhi. इस टाइप से कुछ बड़ा सा वैल्यू प्रोपोजिशन लिखना चाहिए था जो यहाँ पे टॉप में लिखा होता है। देन यहाँ इन्होंने बाकी नीचे एक्सप्लेन किया, we are creative branding web design and web development agency based in Delhi, ये सब सब। देन डिस्कवर मोर है बटन है जिस पे कोई लिंक नहीं लगी है। देन यहाँ पे सेक्शन है जिसमें बता रहे हैं कि व्हाट वी डू, जिसमें लिखा है brand identity, web design, web development. ठीक है, सही लिखा है। आ, अगर इसमें ये थोड़ा सा होवर इफेक्ट या कुछ एनिमेशन डालते कि अगर मैं इसके ऊपर माउस लेके जाता और तो ये थोड़ा जूम इन या जूम आउट होता तो ये ज़्यादा बहुत अच्छा लगता। बट ठीक है, अभी जैसा है ठीक है। गेट कोड पे हम क्लिक करते हैं तो ये कॉन्टैक्ट अस पेज पे ले जाता है, वो हम अभी देखेंगे। Then why choose our web design in Delhi services, ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लग रहा है। ये web design in Delhi keyword के लिए शायद इन्होंने कोशिश करी है रैंक कराने के लिए, इसीलिए इन्होंने इसको सर्विसेज को पीछे लिखा है। बट मैं ये हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप जैसे नॉर्मली एक सेंटेंस को लिखा जाता है वैसे लिखें। गूगल ऑटोमेटिकली आजकल इतना यू कहो स्मार्ट हो चुका है कि वो ऑटोमेटिकली समझ जाता है और क्या कीवर्ड है उस कीवर्ड पे इजीली रैंक कर देता है। तो आपको सिंपली ऐसा लिखना चाहिए, why choose us as a why choose us, या फिर uh, आप एज ए यूज़ कर सकते हैं why choose our web design services in Delhi, इस टाइप से आप कर सकते हैं। एंड देन यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा है, ठीक है, टेक्स्ट सही है, बट थोड़ा छोटा होता या फिर आ, सिर्फ एक सिंगल पैराग्राफ होता तो ज़्यादा बेटर होता। देन गेट इन टच, मैं कहूँगा कि ये गेट कोट और गेट इन टच, सॉरी, ये थोड़ा सा बटन थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए था। बाकी कलर इसमें बहुत अच्छा है, परफेक्ट है। बड़ा बटन होता और थोड़ा इसमें हॉवर एनिमेशन होते तो ये थोड़ा सा कैची होता। बाकी we work across multiple sector, ये सही लगा मुझे। मीडिया एंड आर्ट्स, लोगों का थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्योंकि आरएसएस फीड का लोगो है, तो यहाँ पे कुछ ऐसे you know video type का कुछ होना चाहिए था। देन प्रॉपर्टी, ठीक है, finance, B to B, retail, I think retail में ये वाला लोगो आना चाहिए था जो बी टू बी में डाला है, एंड बी टू बी में कुछ कंपनी टाइप का आना चाहिए था, बाकी ठीक है। How do you know if your web design requires updating, ये करेक्शन करने की ज़रूरत है इसमें, बाकी ये ठीक लिखा है। Google have a look at our five star Google reviews, Google reviews के यहाँ पे क्लिक करके जा सकते हैं। प्राइवेसी पॉलिसी सारे पेजेस हैं, करियर्स नहीं है, साइट मैप नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ईमेल क्लिकेबल है, नंबर्स भी क्लिकेबल है, यहाँ से लोग आ, अपना मैसेज डाल सकते हैं, ये भी बढ़िया है। देन यूज़फुल लिंक्स में कुछ नहीं है तो आई थिंक जब कुछ हो ना तो कोई दिक्कत नहीं है, इसे हटा सकते हैं। देन सोशल मीडिया में फेसबुक है, Instagram है, ट्विटर है, Linkedin नहीं है तो आई थिंक लोगो हटा देना चाहिए। एंड देन हम चेक कर लेते हैं और वर्क पेज कैसा है इसमें। ओके, सो कुछ वर्क डाले हैं और इन्होंने लिंक भी लगाई है, देन अच्छी बात है, लोग क्लिक करके डायरेक्टली उस website पे जाके इनका काम चेकआउट कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये वाला चेक करता हूँ टूर एंड ट्रेवल्स में, हम्म ठीक है, और वर्क वाला पेज परफेक्ट है। कॉन्टैक्ट वाले पेज पे देख लेते हैं, get in touch, we offer greet, ये हम्म, ठीक है, ये भी ठीक है, नंबर्स ठीक आ रहे हैं, ईमेल आ रहा है, फाइंड अस में कुछ नहीं है, गूगल मैप की लिंक लगा सकते हैं। अगर आपका आप आप ऑफिस रन करते हैं तो आप गूगल मैप्स के लिंक यहाँ पे लगा सकते हैं। बाकी कॉन्टैक्ट फॉर्म है एंड देन ठीक है, ये भी सही है। छोटी प्लेन सिंपल website. बाकी अगर यहाँ पे सोशल मीडिया लिंक्स हैं तो इसकी ज़रूरत नहीं है। बाकी अगर आप इसको रखना चाहते हैं तो इसको हटा देना चाहिए, क्योंकि हमारा मेन फोकस है आर वर्क और कॉन्टैक्ट पेज पे, तो ये वाला ये वाला रख सकते हैं, इसको हटाने की ज़रूरत है। बाकी ये फुटर में ऑलरेडी आपका एग्जिस्ट करता है तो इसीलिए ऊपर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, इट वुड बी डिस्ट्रैक्टिंग. तो बाकी यहाँ पे सही है, व्हाट्सएप लगा रखा है, मोबाइल नंबर एंड ईमेल लगा रखा है। आई थिंक website ठीक है, थोड़ी सी कॉपी राइटिंग इम्प्रूव करने की ज़रूरत है और थोड़ा सा सेंटेंसेस प्रॉपरली लिखने की ज़रूरत है। बाकी website बढ़िया है, बहुत अच्छी है, बहुत अच्छे कलर्स वगैरह यूज़ किए हैं। फॉन्ट अगर थोड़ा और बेटर कर सकते हैं, फॉन्ट थोड़ा डिफरेंट यूज़ कर सकते हैं तो और बेटर हो जाता। बाकी ये website है प्रदीप कुमार की, जो मेरे mentorship क्लास से हैं। इन्होंने लैंडिंग पेज बनाया है, बेसिकली website नहीं है, ये बेसिकली लैंडिंग पेज है। लोगो थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टिंग सा है, बड़ा ही you know थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इजी टू अंडरस्टैंड नहीं है। प्रेफर बिट्स है तो पी बी लिखा है, बट ईजिली अंडरस्टैंडेबल नहीं है और इसके अंदर कोई क्रीचर्स से नज़र आ रहे हैं जो थोड़ा सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत है। फॉन्ट बिल्कुल सिंपल है। मैं कहूँगा कि ये पूरा सेक्शन इन्हें हीरो सेक्शन में डालना चाहिए था। देन इसके बाद कोल्ड ईमेल is dead, इसके इसमें इस बटन और इसके बीच में अच्छे से स्पेसिंग देने की ज़रूरत है। बाकी ये ठीक है, फ़ॉन्ट थोड़ा डिफरेंट कर सकते हैं, फ़ॉन्ट थोड़ा बड़ा कर सकते हैं। ये हाईलाइट किया है, ये भी ठीक है। बुक का कॉल पे क्लिक करते हैं तो नीचे आ जाता है, ये भी ठीक है। बट यहाँ पे स्पेसिंग की थोड़ा सा ज़रूरत है। आ, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस डाल के फिर ये वाला सेंटेंस आना चाहिए था। एंड then यहाँ पे इनको फ़ोटो डेफिनेटली अपडेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक प्रोफेशनल फ़ोटो से बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि client in in the end देखना चाहते हैं कि आप कैसे दिखते हो, आप एज ए ह्यूमन कैसे हो, तो एक प्रोफेशनल फ़ोटो लगाने की ज़रूरत है। हालांकि प्रोफेशनल फ़ोटो है बट I would recommend कि इससे थोड़ा और ज़्यादा clear high quality photo upload करनी चाहिए हमें। बाकी ये ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ देन वाई प्रेफर बिट्स बहुत छोटा छोटा लिखा है, थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं। बाकी आ, ये आइकन्स बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में है, क्योंकि देखो website का बैकग्राउंड बिल्कुल ही डार्क है, तो ये कलरफुल से आइकन्स उतने सही नहीं लग रहे हैं और बड़े भी हैं, थोड़े छोटे साइज़ के आइकन होते और थोड़ा सा यहाँ पे आ, यहाँ पे थोड़ा सा कॉपी राइटिंग और होती तो बेटर होता। और बाकी स्पेसिंग की ओवरऑल ज़रूरत है, क्योंकि बहुत ही शॉर्ट पेज है और बहुत जल्दी ख़त्म हो रहा है, तो प्रॉपर स्पेसिंग रहेगी तो स्पेसिंग से क्लटर नहीं लगता है और क्लाइंट ईजिली डाइजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि लोग website पे सब कुछ स्कैन करते हैं, website पे जाके स्कैन करते हैं, कोई भी पढ़ता नहीं है। तो एक तो फॉन्ट ये बड़ा करने की ज़रूरत है, बाकी रीडेबिलिटी का थोड़ा सा इशू आ सकता है, फॉन्ट थोड़ा सा ये बड़ा करने की ज़रूरत है। बाकी ये देख सकते हैं यहाँ पे बड़ा फॉन्ट है, यहाँ छोटा फॉन्ट है, एंड अगेन यहाँ पे ठीक ठाक इसके जैसा फॉन्ट है, तो फॉन्ट में थोड़ा इरेगुलरिटी है। बाकी यहाँ पे कैलेंडली लिंक है, ये ठीक है। सोशल मीडिया लिंक फेसबुक की नहीं है, Instagram की भी नहीं है, ईमेल है, तो ये चेंज करने की ज़रूरत है, यहाँ पे इनको हटाने की ज़रूरत है जिन पे सोशल मीडिया लिंक्स नहीं है। इसके बाद आ जाते हैं मेरी फेवरेट, ये रिजवान की website है, जो कि अगेन मेरे mentorship freelance mentorship के स्टूडेंट है। चलो इनकी website review करते हैं। तो सबसे पहले हीरो सेक्शन देख लेते हैं, बहुत ही बढ़िया सा लिखा हुआ है, अच्छा सा लिखा है। ये कोडर हैं, किसी को अगर website डेवलपर की ज़रूरत हो तो आप डेफिनेटली इन्हें चेकआउट कर सकते हैं, इनकी website चेकआउट कर सकते हैं web dev Rizwan dot com पे।
हीरो सेक्शन बहुत अच्छा है। I am Rangrez Rizwan, front end developer. I am a front end developer who loves building user friendly website and web apps, enjoy writing documentation and loves helping people learn to how to code. Very good, बहुत अच्छा है। Book a free call, Calendly link लगा रखी है, बहुत अच्छी चीज़ है। बट यहाँ पे एक सबसे मेजर प्रॉब्लम है, वो है स्पेसिंग की। तो ये तीनों चीज़ें आपस में एक साथ एक बहुत ही क्लोजली है। एक दो तीन चार, मैं कहूँगा चार चीज़ें बहुत क्लोजली क्लोजली एसोसिएटेड हैं। तो यहाँ ऊपर नीचे बहुत ज़्यादा स्पेस है, तो इसमें प्रॉपर स्पेसिंग डालने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़, अब हम समझ सकते हैं कि ये इनका नाम रंगरेज़ रिजवान है क्योंकि मैं जानता हूँ, बट अगर कोई फॉरेन का बंदा या कोई इंडियन भी इसे देख रहा हो तो वो समझ नहीं पाएगा इस लाइन से कि इनका एक्चुअल नाम क्या है। तो यहाँ पे I am के बाद स्पेसिंग देने की ज़रूरत है और जे और आर के बीच में स्पेसिंग देने की, प्रॉपर स्पेसिंग डालने की ज़रूरत है ताकि लोग नाम को समझ सकें। ठीक है, बाकी हीरो सेक्शन बहुत बढ़िया है, एनिमेशन मुझे बहुत अच्छा लगा, कलर चॉइस भी बहुत अच्छी है। येलो इन्होंने बहुत ही पेस्टल टाइप का रखा है ताकि आंखों को चुभे ना ब्लैक स्क्रीन के ऊपर, जो कि बहुत ही अच्छा डिसीजन है। Now why me, copywriting बहुत अच्छी है, कहीं पढ़ी सी लग रही है। If you are watching this video Rangrez, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया है, ठीक है। You learn from your mentors, that's what it is, कोई दिक्कत नहीं है। uh, इसके अलावा ये फ़ोटो ठीक है, बढ़िया है, हाई क्वालिटी है, बट मैं कहूँगा कलर मैच करने की ज़रूरत है। जो येलो कलर है इसमें थोड़ा सा येलो फिल्टर्स आपको कुछ लगाने की ज़रूरत है, वरना आपकी website ब्लैक एंड येलो है तो आप इसे ब्लैक एंड वाइट रख सकते हैं, क्योंकि अभी आप देखेंगे तो फ़ोटो अच्छी है बट ये website के कलर से मैच नहीं कर रही। तो मैं आपको अगर दिखाऊं तो इसके ऊपर आप आर्टिकल भी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आ, जैसे ये है how to match how to match website images to your colour palette. तो जो भी website पे कलर है आपको उसके हिसाब से उस पर website पे इमेजेस यूज़ करनी होती है। जैसे कि ये कलर पैलेट है और इस तरह के हमने इमेजेस यूज़ करे। जैसे ये येलो कलर है हमारे अगर website के कलर पैलेट में, तो यहाँ पे हमने इमेजेस में भी येलो लिया है। यहाँ पे पर्पल है तो हमने इमेजेस में भी पर्पल लिया है। यहाँ ग्रीन है तो हमने ग्रीन लिया है। तो इस तरीके से जैसे यहाँ पे आ, कुछ येलो ऑरेंजेस टाइप का है तो यहाँ पे भी हमने लिया है। तो इस तरीके से हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है कि हम अपने website पे जो इमेजेस यूज़ कर रहे हैं उनको मैच करें website के साथ। तो या तो इसे ब्लैक एंड वाइट कर दो या इसके ऊपर थोड़ा सा येलो कलर का फ़िल्टर अप्लाई कर लो। देन ये बहुत अच्छा लगा मुझे animation, look at my services, अच्छा है। डिजिटल वेब प्रेजेंस की जगह build you your awesome website या ड्रीम website या फिर stunning website that can help you generate leads या ग्रो योर business, ऐसा कुछ लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि everyone wants to grow their business with their website, that's why they are looking for a web designer. Then X D to H T M L, Figma to H T M L, P S D to H T M L, बहुत बढ़िया सेक्शन है, अच्छा लग रहा है। एंड Now then projects इन्होंने डाले हुए हैं जो कि बहुत अच्छे लग रहे हैं, इन पे क्लिक करके हम जाके चेक भी कर सकते हैं। व्हाट माय क्लाइंट सेज, तो ये टेस्टिमोनियल्स हैं, आ, सही है, 5 स्टार, ठीक है, लिंक भी लगाई है website की, बहुत अच्छी चीज़ है। एंड then आप अगर यहाँ पे क्लाइंट के, अ, फ़ोटो लगा सकते हैं तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि लोग जब फ़ोटो देखते हैं तो उनका ट्रस्ट और ज़्यादा बढ़ सक बढ़ता है। बाकी यहाँ पे आपने फ़ोटो लगाई है, बढ़िया फ़ोटो है। बाकी कलर मैच ये लग रहा है थोड़ा बहुत, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा येलो येलो सा आ रहा है, तो website से थोड़ा बहुत मैच कर रहा है। बाकी इसके ऊपर हल्का सा येलो फिल्टर लगा देंगे तो और ज़्यादा मैच करेगा। देन कॉन्टैक्ट नाउ, बढ़िया है, कॉन्टैक्ट नाउ की जगह कॉन्टैक्ट मी या कुछ, आ, और ज़्यादा इंटाइसिंग सा वर्ड यूज़ कर सकते हैं, रीच आउट टू मी या फिर ऐसा कुछ आप यूज़ कर सकते हैं। Then let's work together, email लगा दिया है। देन सोशल मीडिया लिंक्स हैं जो कि परफेक्टली काम कर रही हैं, बढ़िया है। बाकी यहाँ पे क्लिक करके देखते हैं अबाउट सेक्शन, वाओ एनिमेशन अच्छी लगी। अबाउट सेक्शन छोटा सा है, प्रोजेक्ट्स में आ जाते हैं। तो इन्होंने बस एक एक सेक्शन ऐड कर दिए हैं, तो मैं कहूँगा कि फिर ये लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसे वन पेज website रख सकते हैं, ये सब क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, अनलेस आप चाहते हैं कि मैं हर पेज को सेपरेटली अलग से डिज़ाइन करूँ, आपको इन सब पेजेस की ज़रूरत नहीं है, आप इसे सिर्फ वन पेज website रख सकते हैं सिंप्लिसिटी के लिए, क्योंकि सब पेजेस पे सेम कंटेंट है, ऑलमोस्ट सब पेजेस पे सेम कंटेंट है, तो आपको आ, ये सारे ऐड करने की ज़रूरत नहीं, ना ही आपको मेन्यू बार डालने की ज़रूरत है। आप नॉर्मली सिंगल पेज website रख सकते हैं और यहाँ पे लिख सकते हैं about, contact, projects, testimonial, extra. बाकी website बहुत फास्ट है, ये मैंने नोटिस किया, बहुत फास्ट लोड हो रही है। ये फ़ायदा होता है कोडिंग का, क्योंकि कोडिंग से website बड़ी लाइट हो जाती है और बहुत फास्ट लोड होती है, जो मुझे बहुत पसंद आई। बाकी इसमें एनिमेशन तो बहुत अच्छे लग रहे हैं मुझे और कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी website है। बाकी जो चीज़ें मैंने आपको बताई उसको आप करोगे तो ज़्यादा बेटर है। और बाकी इसमें थोड़ा सा और कॉपी राइटिंग आप ऐड कर सकते हो, थोड़ा और कंटेंट फिल कर सकते हो इधर उधर से इंस्पिरेशन लेके, तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि लोग ज़्यादा देर आपकी website से स्टिक करेंगे, लोगों के पास आपकी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी और आपके क्लाइंट बड़े इजीली कन्वर्ट हो पाएंगे। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। मैं और भी ऐसी वीडियोस लेके आऊँगा website रिव्यूज़ की, तो अगर आपको अपनी portfolio website मुझसे रिव्यू करानी है बिल्कुल फ्री में, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी website को रिव्यू करूँगा अप, अपनी नेक्स्ट वीडियो में। और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल से बने रहें। See you, bye bye.